प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ई कहाँ silent hota hai। इसका बहुत ही आसान नियम है। पहले हम इसे समझते हैं। देखिए, यदि शब्द के अंत में ई हो, यदि शब्द के अंत में ई हो, वहाँ पर ई silent hota hai। यदि शब्द के अंत में ई हो तो वहाँ पर ई silent hota hai। उदाहरण के लिए देखिए, जब किसी शब्द के अंत में ई हो तो ई silent hota hai। जब किसी शब्द के अंत में ई आए तो आपको समझ जाना चाहिए कि वहाँ पर ई silent है। जैसे कि एज शब्द के अंत में ई है तो ई को नहीं पढ़ा जा रहा, तब इसे पढ़ते हैं एज। दूसरा है नेम शब्द के अंत में ई है तो ई को नहीं पढ़ा जा रहा, तब इसे पढ़ते हैं नेम। और तीसरा है डेट शब्द के अंत में ई है, ई को नहीं पढ़ा जा रहा, क्यों? क्योंकि ई silent है, तब हम इसे पढ़ते हैं डेट। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.